हाय स्टूडेंट्स, सो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ कंप्यूटर्स का एक टॉपिक जो कि है data structures and data structures में से भी आज हम पढ़ने वाले हैं स्टैक्स के बारे में। सो गाइस आई होप आप लोग को पता होगा कि डेटा स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, अगर आपने थोड़ा बहुत भी पढ़ा होगा तो। अगर नहीं भी पढ़ा है तो मैं बता देता हूँ। डेटा स्ट्रक्चर्स बेसिकली हम किसी भी ऐसी एंटिटी को कहते हैं जो एक से ज़्यादा वैल्यूज़ को एक साथ होल्ड कर सके, राइट। सो क्लास टेंथ से आप पढ़ते आ रहे हो एरेज के बारे में, तो एरेज क्या होते हैं, एक तरह का वो भी एक डेटा स्ट्रक्चर ही है। तो डेटा स्ट्रक्चर्स मतलब एक ऐसा ऑब्जेक्ट या ऐसी एक एंटिटी जो एक से ज़्यादा वैल्यूज़ होल्ड कर सके, लाइक एरे होता है। उसी तरह अब आपको एक नया डेटा स्ट्रक्चर यहाँ पे सीखना है जो कि होता है क्या, स्टैक। और क्यू भी होता है, क्यू के बाद circular queue, D queue and tree भी एक डेटा स्ट्रक्चर है, लिंक लिस्ट भी होती हैं, ठीक है। बट इस बार आपके रिड्यूस सिलेबस में, मतलब जो इस बार कोविड की वजह से हुआ है, तो सिलेबस आपका रिड्यूस कर दिया गया है, तो लिंक लिस्ट एंड क्यू में भी सिर्फ आपका नॉर्मल वाला क्यू ही कोर्स में है। तो इस बार हम सिर्फ स्टैक्स एंड क्यूज़ के बारे में देखेंगे, राइट। तो इस वीडियो को सिर्फ हम स्टैक्स तक लिमिटेड रखेंगे और स्टैक्स के बारे में जानेंगे सारा कुछ कि स्टैक क्या होता है एंड उसका प्रोग्राम कैसे बनता है एंड उसमें क्या-क्या ऑपरेशंस होते हैं, ये सारा कुछ इस वीडियो में हम देखेंगे। सो गाइस, इस वीडियो को पूरा आप लोग एंड तक देखना, बिकॉज यहाँ पे मैं एक एक चीज़ आपको एक्सप्लेन कर दूंगा अच्छे से। आपके यहाँ पे कुछ भी रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस वीडियो को देखने के बाद। आप अगर स्टैक्स को अच्छे से समझ लेते हो तो आप उसका प्रोग्राम भी अपने आप से बहुत आसानी से बना सकते हो, राइट। तो चलो बिना टाइम गवाए अभी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, अभी हम देखते हैं कि स्टैक्स क्या होते हैं। तो बात करें अगर स्टैक वर्ड के मतलब की, तो अगर आप डिक्शनरी में देखोगे तो स्टैक का मतलब होता है कि जब हम एक नीट कलेक्शन, एक अच्छा सा कलेक्शन बनाएं ऑब्जेक्ट्स को एक के ऊपर एक रख के, ठीक है, आपने कई सारे ऑब्जेक्ट्स लिए और उनको एक के ऊपर एक ऐसे रख दिया, तो वो जो कलेक्शन बनेगा उसको हम बोलेंगे क्या, स्टैक। जैसे कि आपने प्लेइंग कार्ड्स देखे होंगे जो ताश खेले जाते हैं, वो ताश के पत्ते एक के ऊपर एक रखे होते हैं, तो हम कहते हैं स्टैक ऑफ प्लेइंग कार्ड्स। उसी तरह अगर आप कई बुक्स को, कई मोटी-मोटी बुक्स लो और उनको एक के ऊपर एक ऐसे रख दो, तो वो बुक का जो कलेक्शन ऐसे दिखाई देगा एक के ऊपर एक बुक, तो वो होगा एक स्टैक ऑफ बुक। तो यहीं पे देख लो, एग्जाम्पल मैंने दिया हुआ है। तो किसी भी चीज़ का हम स्टैक बना सकते हैं अगर हम उन ऑब्जेक्ट्स को एक के ऊपर एक रख के एक अच्छा सा कलेक्शन बना दें तो। तो ये तो हो गया स्टैक का मतलब कि उसका मीनिंग क्या होता है, बट कंप्यूटर्स में स्टैक का क्या मतलब हुआ, चलो अभी इसके बारे में देखते हैं। अगर बात करें कंप्यूटर्स में स्टैक के मतलब की, तो stack basically means a stack is a linear data structure. Basically array की तरह ये भी एक लाइन में ही डेटा को स्टोर करता है। So it is a linear data structure that follows LIFO principle. So अब यहाँ पे एक नया टर्म आ गया लीफो। सो लीफो का मतलब क्या होता है, देख लो यहाँ पे, LIFO means last in first out. So last in first out का क्या मतलब हुआ, ये इंपॉर्टेंट है बिकॉज जब भी आपसे स्टैक के बारे में पूछा जाएगा तो आप हमेशा लीफो प्रिंसिपल को यहाँ पे बताओगे। तो लीफो का मतलब ये होता है कि जो सबसे लास्ट में आया है वही सबसे पहले बाहर निकल जाएगा। अक्सर ऐसा होता है जैसे कभी आप स्कूल लेट गए हो, ठीक है, तो जो पहले गए बच्चे वो तो अंदर चले आते हैं, लेकिन जो लास्ट में आता है वो बाहर से ही गेट आउट भी हो जाता है।
तो ठीक है, तो यही चीज़ होती है स्टैक में, जो लास्ट में आया है वही सबसे पहले बाहर जाएगा, तो last in first out principle. और स्टैक का एक ही टॉप होता है, एक ही एंड होता है सिर्फ। जैसे कि एरे में आपको जब इनपुट कराना हो या कहीं पे कोई वैल्यू को चेंज करना हो या वैल्यू को डिलीट करना हो, तो आप कहीं से भी किसी भी वैल्यू को एरे में डिलीट कर सकते हो। लेकिन स्टैक में ऐसा नहीं होता। स्टैक में अगर आपको कोई वैल्यू पुट करनी है, यानी कि उसमें इंसर्ट करनी है, या फिर कोई वैल्यू डिलीट करनी है, तो वो सिर्फ आप एक तरफ से ही कर सकते हो। यही इसका लिमिटेशन होता है, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, अभी मैंने पिछले आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दिया था बुक्स वाला। अब यहाँ पे सोच के देखो, यहाँ पे कई सारे बुक्स हैं और आपको यहाँ पे, अ, कोई एक बुक निकालना है। मान लो सपोज आपको ये वाला बुक निकालना है, तो क्या ऐसे होगा कि आप ये वाला बुक यहाँ से खींच लोगे बाहर? नहीं खींच पाओगे, क्योंकि अगर आप ये बुक खींचोगे तो कहीं ना कहीं आपका पूरा स्टैक जो है भड़बड़ा के गिर जाएगा नीचे, राइट। तो स्टैक का एक लिमिटेशन क्या होता है कि अगर हमें कोई नया ऑब्जेक्ट या नया वैल्यू रखना है तो वो सिर्फ हम टॉप पे ही रख सकते हैं, और जब हमें कोई वैल्यू निकालना होगा तो सिर्फ हम टॉप से ही निकाल सकते हैं। मतलब इंसर्ट भी कहाँ से होगा, इंसर्ट भी टॉप पे ही होगा, और कोई वैल्यू डिलीट भी होगा तो वो कहाँ पे होगा, टॉप पे ही होगा। बस यही कॉन्सेप्ट आपको समझना है स्टैक्स में। अगर ये कॉन्सेप्ट समझ लेंगे ना तो सारे जितने भी इसमें कोड होंगे, मतलब पुश ऑपरेशन इंसर्ट वाला और पॉप ऑपरेशन जो कि डिलीशन का होता है, तो ये दोनों ही ऑपरेशंस के जो कोड होंगे वो आप बहुत ही आसानी के साथ समझ के बना सकते हो, राइट। तो बस यही यहाँ पे लिमिटेशन है कि एक स्टैक में जब भी हम कोई डेटा एंटर करेंगे तो वो सिर्फ टॉप पे ही एंटर होगा एंड टॉप से ही डिलीट होगा, बीच का डेटा हम एक्सेस नहीं कर सकते। फिर लास्ट पॉइंट है, elements are inserted and remove from only one end. So यही चीज़ है कि हम स्टैक में जब भी डेटा को इनपुट करेंगे, इंसर्ट करेंगे या फिर उसको डिलीट करेंगे तो वो सिर्फ एक एंड से होगा। फिर आ जाते हैं कि स्टैक में कितने तरह के ऑपरेशंस किए जाते हैं। तो स्टैक के अंदर बेसिकली तीन तरह के ऑपरेशंस होते हैं। पहला ऑपरेशन होता है हमारा इंसर्शन और उसको बोला जाता है पुश ऑपरेशन, राइट। स्टैक के केस में इंसर्शन का मतलब होता है पुश ऑपरेशन। उसी तरह जब हम किसी वैल्यू को टॉप से डिलीट करेंगे तो डिलीशन का यहाँ पे नाम होता है पॉप ऑपरेशन। तो दो ऑपरेशंस तो हो गए, पुश एंड पॉप। जनरली यही ज़्यादा पूछे जाते हैं। एक और भी ऑपरेशन होता है जिसको हम बोलते हैं पीप ऑपरेशन। पीप का मतलब होता है कहीं से बस झांक के देख लेना, ठीक। तो पीप ऑपरेशन का मतलब ये है कि आप स्टैक में झांक लो, ऐसे ऊपर से देख लो कि स्टैक के टॉप पे कौन सा वैल्यू है। तो पीप ऑपरेशन बस एक नज़र डालने के लिए होता है, तो इसको भी हम देखेंगे। बट ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे कौन से दो ऑपरेशन हैं, पुश एंड पॉप। तो इनकी हम बात करते हैं। तो पहले सबसे पहले हम देखते हैं कि पुश ऑपरेशन क्या होता है। अब मान लो कि ये आपका स्टैक है कोई, एंड इसके अंदर पहले से कुछ वैल्यूज़ हैं, ठीक है, एकदम खाली स्टैक नहीं है, पहले से कुछ इसमें वैल्यूज़ हैं। और इस स्टैक में हमें कोई एक वैल्यू इंसर्ट करानी है, मान लो हमें टू एक वैल्यू इंसर्ट करानी है इसमें। अब ये वैल्यू कहाँ जाएगी? ऑब्वियसली जो स्टैक का अभी टॉप होगा वहीं पे ये वैल्यू इंसर्ट हो जाएगी। पुश ऑपरेशन का मतलब यही होता है कि आप वैल्यू को इंसर्ट करोगे कहाँ पे, उसके टॉप पोजीशन पे। तो जब हम किसी वैल्यू को इंसर्ट करेंगे तो हमें देखो दो बातें यहाँ पे ध्यान में रखनी होंगी। पहली बात तो हमें ये ध्यान में रखनी होगी कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारा जो स्टैक है वो एकदम भरा हुआ है पहले से। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे आपकी वैल्यू होती पहले से भरी होती कोई, यहाँ पे मान लो आपका होता एट, यहाँ पे मान लो होता आपका सेवनटीन, कुछ भी होता, तो यहाँ पे मान लो अगर ये स्टैक आपका पहले से भरा होता और टॉप यहाँ ना होता, आपका टॉप वैल्यू तब ये होता। तो जब स्टैक पहले से ही भरा हुआ होता तब क्या आप इसमें कोई वैल्यू इंसर्ट कर सकते थे? नहीं कर सकते थे। तो ऐसे केस में एक कंडीशन बनता है जिसको हम बोलते हैं ओवरफ्लो। जैसे आपके घर में पानी की टंकी होती है, उसमें पानी एक्स्ट्रा हो जाता है तो उसमें से पानी ओवरफ्लो करने लगता है। तो ऐसा ही स्टैक के साथ होता है कि अगर स्टैक में पहले से ही पूरा वो स्टैक भरा हुआ है, सारा डेटा उसमें फिल्ड है और उसमें और कोई जगह ही नहीं है एंड और भी डेटा कोई पुश करने के लिए आ गया, तो हम क्या कहते हैं कि हमारा स्टैक उस डेटा के आने के बाद स्टैक ओवरफ्लो हो जाएगा। अक्सर आप देखा होगा स्टैक ओवरफ्लो एरर, या एक वेबसाइट भी है स्टैक ओवरफ्लो। तो वो स्टैक ओवरफ्लो का मतलब यही होता है कि आपका स्टैक जो है एकदम भरा हुआ है और उस पर वैल्यूज पुश नहीं हो सकती। जब भी हम पुश कराएंगे सबसे पहली चीज़ ये चेक करेंगे कि स्टैक हमारा ओवरफ्लो तो नहीं कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है, मतलब ये अगर खाली है, अगर ऐसा कुछ केस है, तब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, देखो यहाँ पे हम टॉप को एक ऊपर लाएंगे। सबसे पहले top is equal to top plus one करेंगे तो टॉप का वैल्यू यहाँ आ जाएगा, तब ये टॉप यहाँ से शिफ्ट होकर ऊपर आ गया। फिर हम उसी एरे के, जिसको हमने स्टैक माना है यहाँ पे, तो उस स्टैक के या उस एरे के, ठीक है, यहाँ पे स्टैक में बोलूंगा, उस स्टैक के फोर्थ इंडेक्स पे हम अपना वैल्यू जो कि हमें टू इंसर्ट करना था यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे। तो इतना हमें करना होता है किसमें, पुश ऑपरेशन में। तो इसका अगर हम कोड देखें तो इसका कोड क्या हो जाएगा देख लो, इसका कोड हो जाएगा कुछ ऐसा। सो यहाँ पे हम एक फंक्शन बनाएंगे वॉइड पुश एंड इसके अंदर आपका एक पैरामीटर आएगा। अब ये पैरामीटर क्या होगा, ये वही वैल्यू होगा जो आपको इंसर्ट करना है, इंट एन, ठीक है। ये हम मेन से कॉल करेंगे इस फंक्शन को, तो इसमें एक वैल्यू भी दे देंगे कि क्या वैल्यू हमें इंसर्ट करानी है स्टैक के अंदर, राइट। सो सबसे पहले इस फंक्शन में हमें क्या चेक करना है कि कहीं हमारा स्टैक पहले से भरा हुआ तो नहीं है। तो सबसे पहला हमारा कंडीशन हो जाता है if top is double equal to size minus one. कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारे स्टैक के साइज माइनस वन यानी कि टॉप वाले इंडेक्स पे ही टॉप पहले से है। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे कि हमारा टॉप कहीं टॉप इंडेक्स पे तो नहीं है। अब जैसे एरे में होता है कि आपके जो इंडेक्स होते हैं वो जीरो से एन माइनस वन यानी कि साइज से कम तक चलते हैं, उसी तरह स्टैक में होगा कि जीरो से इंडेक्स चलेगा कहाँ से, साइज माइनस वन तक चलता है। तो आप चेक कर लो कि आपका जो टॉप है यानी कि जो टॉप इंडेक्स है वो कहीं ऐसा तो नहीं टॉप पे ही है, एकदम साइज माइनस वन इंडेक्स पे तो नहीं है। तो अगर ऐसा होगा तो हम क्या प्रिंट करा देंगे system dot out dot print L N कि वहां पे स्टैक ओवरफ्लो हो रहा है या फिर ओवरफ्लो कंडीशन हमारी हो रही है। तो जब ओवरफ्लो हो रहा होगा, पहले से भरा होगा स्टैक, तो हम उसमें और कोई वैल्यू इंसर्ट नहीं करा पाएंगे। अब एल्स में आके देखो, अगर हमारा स्टैक पहले से भरा हुआ नहीं है तब आप क्या करोगे, simple top is equal to top plus one, top वाले इंडेक्स को एक ऊपर बढ़ाओगे, एंड अपने एरे के, यानी कि स्टैक जो हमने यहाँ पे लिया है, स्टैक के टॉप इंडेक्स पे क्या वैल्यू सेव करा दोगे, जो वैल्यू हमें यहाँ पे इंसर्ट करानी थी। तो एस टी के टॉप इंडेक्स पे आपने अपनी वैल्यू को सेव कर दिया। सो कुछ इस तरह हम यहाँ पे पुश ऑपरेशन को करा देंगे। तो आप लोग देख लो, आई होप आप लोग को पुश ऑपरेशन यहाँ पे समझ में आ गया होगा कैसे काम कर रहा है। बस कुछ नहीं है, सबसे पहली चीज़ तो आपको ये चेक करनी है कि आपका स्टैक पहले से तो भरा हुआ नहीं है, मतलब कि टॉप कहीं एकदम टॉप पे तो नहीं है पहले से। तो अगर ऐसा है तो आप और कोई वैल्यू उसमें इंसर्ट नहीं करा पाओगे, आपको प्रिंट कराना पड़ेगा कि आपका स्टैक ओवरफ्लो हो रहा है। एंड फिर एल्स वाले पार्ट में आ जाते हैं कि अगर स्टैक पहले से भरा हुआ नहीं है तो उस केस में आपको क्या करना है, टॉप वाले इंडेक्स को एक बढ़ाना है एंड उस टॉप इंडेक्स पे जब बढ़ के वो ऊपर जा चुका है टॉप, तब उस टॉप वाले इंडेक्स पे एस टी के टॉप, यानी कि एस टी हमारा जो एरे है या स्टैक है, उसके टॉप इंडेक्स पे आपको एन वैल्यू सेव करा देना है, करेक्ट। सो अभी हम देखते हैं अगला ऑपरेशन जो कि होता है पॉप। सो अब हम आ जाते हैं पॉप ऑपरेशन पे। सो पॉप ऑपरेशन क्या होता है? पॉप का मतलब होता है क्या, डिलीशन, किसी वैल्यू को डिलीट करना, राइट। जैसे मान लो ये आपका एक स्टैक है और इसमें से आपको करना है पॉप, तो आप क्या करोगे, आप इस टॉप वाले वैल्यू को यहाँ से डिलीट कर दोगे और एक कदम नीचे आ जाओगे। तो यही तो होगा पॉप ऑपरेशन। पॉप का मतलब आपने टॉप वाले वैल्यू को डिलीट कर दिया, हटा दिया वहां से और आप एक कदम नीचे आ गए। तो यही करना है आपको पॉप ऑपरेशन में। अब ये करेंगे कैसे, इसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे मान लो हमारे सामने ये एक स्टैक है पहले से, इसमें कुछ वैल्यूज हैं, तो अगर इसमें से हमें किसी वैल्यू को पॉप करना है तो अगर ये स्टैक सपोज पहले से एम्प्टी होता, अगर हमारे पास कुछ ऐसा केस होता कि हमारा स्टैक ऑलरेडी पहले से एम्प्टी होता, उसमें कोई वैल्यू ही ना होता, तो जब किसी स्टैक में पहले से वैल्यू नहीं होता है तब हम कहते हैं कि उसका टॉप जो होता है वो माइनस वन में होता है, मतलब उसका वैल्यू जो होता है माइनस वन होता है और उसमें कोई वैल्यू ही नहीं होता, जीरो इंडेक्स पे वन इंडेक्स, पूरा स्टैक अगर खाली होता है। तो अगर कोई स्टैक पहले से ही खाली है तो उसमें से आप क्या डिलीट करोगे? सपोज आपके सामने एक खाली बकेट रखा हुआ है, उसमें कोई पानी ही नहीं है और आपसे कह दे कि जाओ उसमें से एक मग्गा उसमें से पानी निकाल के लेके आओ, कुछ निकाल के लाओ, तो जब उसमें पानी है ही नहीं तो आप उसमें से क्या निकालोगे? तो ऐसे कंडीशन को हम बोलते हैं क्या, ऐसे कंडीशन को हम बोलते हैं अंडरफ्लो। एक तो आपने ओवरफ्लो कंडीशन देखा, एक कंडीशन होता है अंडरफ्लो। अंडरफ्लो का मतलब ये कि आपके स्टैक में जब कोई वैल्यू ही नहीं है तो आप डिलीट क्या करोगे, ठीक है। तो अंडरफ्लो का मतलब अगर आपका स्टैक पहले से एम्प्टी है और फिर भी आपसे कहा जा रहा है कि उसमें से और वैल्यू डिलीट करो, तो जब उसमें वैल्यू है ही नहीं तो डिलीट क्या करोगे, तो उसी को बोलते हैं अंडरफ्लो कंडीशन। तो जब भी हम पॉप ऑपरेशन कराएंगे तो सबसे पहली चीज़ तो हम ये करेंगे कि हमें चेक करना होगा कि ऐसा तो नहीं है कि हमारा स्टैक पहले से खाली है, कहीं ऐसा तो नहीं कि टॉप का वैल्यू पहले वन है। तो ये कंडीशन आप चेक करोगे। अगर आपका स्टैक पहले से खाली है तो आप बस प्रिंट कर दोगे कि स्टैक अंडरफ्लो कंडीशन में है, राइट। एंड अगर ऐसा नहीं है एल्स वाले पार्ट में, तब आपको क्या करना होगा, तब आपको बस टॉप वैल्यू डिलीट करना होगा। टॉप वैल्यू डिलीट कैसे करते हैं देख लो। आपको क्या करना होगा, आप एक्चुअली वैल्यू डिलीट नहीं करोगे, आप बस क्या करोगे, अपने इस टॉप को टॉप माइनस वन कर दोगे, यानी कि यहां ले आओगे।
और ये टॉप यहाँ से हट जाएगा, बस। तो जैसे ही टॉप इंडेक्स आपका नीचे आ गया, वो वैल्यू भले आपकी रहेगी, लेकिन जब अगली वैल्यू आप इंसर्ट कराओगे तो ये वैल्यू आपकी ओवरराइट हो जाएगी। अब यहाँ पे एक और काम भी हम करते हैं कि जिस वैल्यू को हम डिलीट करते हैं उसको वापस से रिटर्न भी कर देते हैं पहले ही। मतलब जो वैल्यू आप टॉप से डिलीट करोगे उसको रिटर्न कर दोगे पहले, उसके बाद टॉप इंडेक्स को एक नीचे ले आओगे। तो इतना काम हमको यहाँ पे करना पड़ता है। तो अब देखते हैं इसका कोड क्या होगा, देख लो। तो इसका कोड हो जाएगा कुछ ऐसा। तो जब हम पॉप ऑपरेशन करेंगे तो पहली बात तो हमारा फंक्शन जो होगा वो रिटर्न टाइप वाला होगा, यानी कि इंटीजर हम उसमें रिटर्न करेंगे। अगर हमारा स्टैक इंटीजर टाइप का है तो हम इंट को रिटर्न करेंगे। अगर हमारा स्टैक स्ट्रिंग टाइप का है, उसमें नाम सेव है तो हम यहाँ पे स्ट्रिंग पॉप लेते हैं, राइट। सो इंट पॉप, क्योंकि इंटीजर हमारा स्टैक है इंटीजर टाइप। सबसे पहली चीज़ हम इसमें ये चेक करेंगे कि हमारा स्टैक पहले से खाली तो नहीं है। तो पहले से खाली होने का कंडीशन क्या होता है कि टॉप कहीं माइनस वन तो नहीं है। अगर स्टैक एकदम खाली होता है तो शुरुआत में हम टॉप को, टॉप में माइनस वन दे के रखते हैं। सो हम चेक कर लेंगे if top is double equal to minus one, मतलब स्टैक एकदम एम्प्टी तो नहीं है। अगर ऐसा है तो हम प्रिंट करा देंगे that system dot out dot print L N stack underflow, stack हमारा अंडरफ्लो कंडीशन में आ गया होगा। एंड रिटर्न करा देंगे। देखो क्योंकि यहाँ पे हमने इंट टाइप का फंक्शन लिया है तो हमें कुछ तो रिटर्न कराना ही है ना। तो स्टैक अगर एकदम खाली है तो आपको क्या रिटर्न कराना होगा, कुछ ऐसा वैल्यू रिटर्न करा दो जो एक तरह के गार्बेज वैल्यू है या जंक वैल्यू है जिसका कोई मतलब नहीं है। तो आप रिटर्न करा दो माइनस नाइन नाइन नाइन। क्यों ऐसा करा रहे हैं? बिकॉज जनरली ऐसा कोई वैल्यू हमारे स्टैक में सेव नहीं होगा। तो अगर ऐसा कोई वैल्यू जाता है मतलब कि हमारा स्टैक क्या रहा होगा, एम्प्टी रहा होगा, इसलिए ऐसा कुछ रिटर्न हुआ है, राइट। उसके बाद आते हैं एल्स पार्ट में। अब एल्स वाले पार्ट में अगर हमारा स्टैक पहले से एम्प्टी नहीं था तो हमें डिलीट करना है। तो डिलीशन में मैंने आपको क्या बताया था कि पहले तो टॉप वाला जो आपका एलिमेंट है वो रिटर्न कर दो एंड उसके बाद टॉप को एक नीचे ले आओ, राइट। तो यहाँ पे देख लो हमने क्या किया, एक यहाँ पे इंट टाइप का वेरिएबल मान लिया है इंट वैल्यू, एंड सबसे टॉप वाले एलिमेंट को इस वेरिएबल वी ए एल में सेव करा लिया है। फिर हमने क्या किया, टॉप को एक नीचे लिया है, top is equal to top minus one, and then हमने जो वैल्यू सेव करा था टॉप वाला उसको हमने वापस रिटर्न कर दिया। तो इतना काम हमें यहाँ पे करना होगा। उसके बाद एल्स हमने क्लोज कर दिया। तो ये हमारा फंक्शन बन गया इंट पॉप वाला। तो पॉप ऑपरेशन क्या करेगा, सबसे पहले तो चेक करेगा कि कहीं हमारा स्टैक एकदम एम्प्टी तो नहीं है, वो हम इफ में कर रहे हैं। एंड अगर ऐसा नहीं है, अगर हमारा स्टैक एम्प्टी नहीं है, पहले से उसमें कुछ वैल्यूज हैं, देन एल्स में आते हैं। एल्स में हम क्या करेंगे, सबसे पहले टॉप वैल्यू को सेव कराएंगे, फिर top is equal to top minus one, top को अपनी पोजीशन से एक नीचे ले आएंगे, एंड देन उस वैल्यू को जिसको हमने टॉप वैल्यू को सेव करा था वो रिटर्न करा देंगे। तो कुछ इस तरह होगा पॉप ऑपरेशन। अब इसी पॉप ऑपरेशन से मिलता जुलता एक ऑपरेशन होता है पीप ऑपरेशन।
लेकिन पीप ऑपरेशन मैंने जैसा बताया था स्टार्टिंग में कि पीप ऑपरेशन जो होता है उसमें सिर्फ हम वैल्यू को देखते हैं, टॉप वैल्यू को डिलीट नहीं करते। तो पीप ऑपरेशन में सिर्फ एक अंतर आ जाएगा यहाँ पे, जब हम पीप करेंगे सिर्फ देखेंगे कि आप डिलीट नहीं करोगे, सिर्फ टॉप वैल्यू को देख के रिटर्न कर दोगे। देख लो यहाँ पे आप लोग क्या चेंज आएगा, बस आपका यहाँ से जो टॉप वाला इंडेक्स वाला लाइन था, top is equal to top minus one, वो हट जाएगा यहाँ से, वो नहीं आएगा यहाँ से। तो होगा क्या, पीप में सिर्फ आप चेक करोगे कि स्टैक आपका एम्प्टी तो नहीं है, अगर एम्प्टी है तो आप अंडरफ्लो प्रिंट कर दोगे and minus nine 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 value या जो भी आपका जंक वैल्यू है आप उसको रिटर्न कर दोगे। एंड एल्स में आप क्या करोगे, अपने टॉप वैल्यू को सेव करोगे, int value is equal to S T at top, अपने स्टैक के टॉप इंडेक्स की वैल्यू को सेव करा लोगे एंड उसको रिटर्न कर दोगे बस। यहाँ पे आप डिलीट नहीं करोगे, मतलब टॉप का पोजीशन चेंज नहीं करोगे पीप में। तो ये ज़्यादातर वैसे पूछा नहीं जाता है, जनरली जो आपके ऑपरेशंस पूछे जाते हैं वो पॉप ऑपरेशन पूछा जाता है एंड आपका पुश ऑपरेशन पूछा जाता है। तो यही दोनों ऑपरेशंस आते हैं, push operation and pop operation. So I hope आप लोग को ये समझ में आ गए होंगे दोनों ऑपरेशंस। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि स्टैक का पूरा प्रोग्राम कैसे बनता है, देख लो आप लोग। सो अभी हम लोग देखते हैं स्टैक का पूरा प्रोग्राम। सो स्टैक का पूरा प्रोग्राम देखने के लिए आप इस प्रोग्राम कोड का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हो, आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप वेबसाइट पे जाके इस प्रोग्राम को चेक कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पे देख लो। तो स्टैक का प्रोग्राम कुछ ऐसे बनता है, पहले हम क्लास बना लेते हैं किसी भी नाम से। हम स्टैक का प्रोग्राम बना रहे हैं तो स्टैक क्लास का नाम दे देंगे। सो इसके अंदर हम कुछ ग्लोबल वेरिएबल्स लेते हैं, एक तो हमें एरे चाहिए होगा एंड एक साइज वेरिएबल चाहिए होगा एंड एक टॉप पॉइंटर के लिए वेरिएबल चाहिए होगा। सो ये तीन हमें वेरिएबल्स चाहिए होंगे। इसके बाद हम यहाँ पे एक पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर बना लेते हैं जो कि होता है स्टैक क्लास के नाम से, एंड इसके अंदर हम एक पैरामीटर सेव कर देंगे इंट एन। ठीक, ये करेगा क्या, ये एक स्टैक क्रिएट कर देगा ये कंस्ट्रक्टर। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हमें साइज को एन दे देना है, एक एरे को क्रिएट कर लेना है कुछ इस तरह, S T is equal to new int और उसमें साइज पास कर देंगे। सो अगर मान लो कि अगर हम मेन फंक्शन में इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं S T O B J is equal to new S T five, तो ये क्या करेगा, ये पांच साइज का एक स्टैक क्रिएट कर देगा या एक एरे क्रिएट कर देगा जो स्टैक की तरह काम करेगा। ठीक है, और शुरुआत में टॉप का वैल्यू क्या रहेगा, माइनस वन, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। फिर इसके बाद आ जाता है आपका पुश ऑपरेशन। पुश ऑपरेशन मैंने आपको वहाँ पे दिखाया था, पूरा समझाया था यहाँ पे कि पुश ऑपरेशन कैसे काम करता है। तो ये हो गया पुश ऑपरेशन। एंड इसके बाद हमें बनाना होगा पॉप ऑपरेशन, ये देख लो ये पॉप ऑपरेशन हो गया। एंड इसके बाद लास्ट में आपको एक डिस्प्ले फंक्शन बनाना होगा। एंड डिस्प्ले फंक्शन में क्या होगा कि आपका जो भी स्टैक होगा वो टॉप से बॉटम तक प्रिंट हो जाएगा। तो डिस्प्ले में बस ये मैंने आपको नहीं बताया था, देख लो कैसे होगा। डिस्प्ले में आप चेक कर लोगे कि स्टैक आपका शुरुआत में ही खाली तो नहीं है। If top is double equal to minus one तो स्टैक इज एम्प्टी प्रिंट कर दोगे। अदरवाइज स्टैक में अगर वैल्यूज हैं तो आपको क्या करना होगा, आपको प्रिंट करना होगा the elements of the stack are. उसके बाद एक लूप चलाएंगे टॉप इंडेक्स से कहाँ तक, जीरो इंडेक्स तक, एंड सारे वैल्यूज को इस तरह अलग अलग लाइन पे प्रिंट कर देंगे।
ठीक है। सो आई होप ये वाला पूरा आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा स्टैक का। सो आई होप आप लोग को ये पूरा टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा स्टैक्स क्या होता है। एंड अगर इसके ऊपर क्वेश्चन आता है अभी एग्जाम में, सो आई होप इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर पाओगे, ठीक है। तो आप थोड़े से क्वेश्चंस देख लेना प्रीवियस ईयर के, तो आप लोग को ये और अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि स्टैक के क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं एंड वहाँ पे किस तरह आपको लिखना होगा। जनरली बस पुश एंड पॉप ऑपरेशन आपको आना चाहिए स्टैक में, एंड स्टैक का थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि स्टैक का वर्किंग क्या होता है। सो अभी आई थिंक आप लोग को समझ में आ गया होगा अच्छे से। तो चलो अगले वीडियो में अभी हम लोग देखेंगे क्यूज़ के बारे में। तो चलो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।